हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने L G W thirty Android mobile phone में आप जो है Accessibility menu setting को इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी ऑन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये Accessibility menu setting जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करना है और आपको सेटिंग पेज में नीचे आना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये Accessibility का, Accessibility पे सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको Accessibility के इस पेज में Accessibility मेन्यू का ऑप्शन मिलता है, ठीक है, इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको Accessibility मेन्यू के इस पेज में आपको यूज सर्विस ऑप्शन के ठीक सामने जो बटन दे रखा है ना, इसको बटन को सिलेक्ट करना है। तो आपका ये Accessibility मेन्यू का एक न्यू पेज आ जाएगा, ठीक है। इस पेज को ऊपर की साइड में स्क्रॉल करना है इस तरीके से और आपको सबसे नीचे अलाउ का ऑप्शन मिलेगा, अलाउ पे सेलेक्ट करना है। अब आपका एक न्यू पेज आएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको ओके का बटन प्रेस करना है इसमें, ठीक है। तो आपका मोबाइल फ़ोन के सबसे नीचे ना, ये देखिए बॉटम साइड पे मोबाइल फ़ोन के आपके ह्यूमन टैब का एक बटन ऐड हो जाता है, ठीक है। अब ये Accessibility menu setting आपकी कंप्लीट ओपन हो चुकी है, ओ इनेबल हो चुकी है, ऑन हो चुकी है, ठीक है। अब ये सेटिंग जो है यूज़ कैसे करनी है ये मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली बात ये कि आपके किसी भी एप्लीकेशन में मोबाइल फ़ोन के किसी भी पेज पे सब जगह काम करेगी, ठीक है। जैसे कि आप ये जो न्यू बटन ऐड हुआ है ना, इस बटन को आपको सेलेक्ट करना है तो एक पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे पावर असिस्टेंट, ठीक है, स्लाइड करेंगे तो आपको वॉल्यूम, ब्राइटनेस, ठीक है, ये सभी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। इनका आप जो है यूज़ कर सकते हैं। जैसे कैसे, अगर ये जो है मैं स्क्रीनशॉट अगर इसे सिलेक्ट करता हूँ ऑप्शन को, तो जो मेरा करंट पेज होगा ना वो मेरा स्क्रीनशॉट आ गया है, ठीक है, इस तरीके से। और अगर आप जो है किसी दूसरे ऑप्शन को टच करेंगे ना, जैसे लॉक स्क्रीन का, तो आपका मोबाइल फ़ोन जो है लॉक स्क्रीन चला जाएगा, यानी कि स्क्रीन लॉक हो जाएगी आपके फ़ोन की, ठीक है। तो ये Accessibility menu setting ना आप इनेबल करके आप जो है इस तरीके से इस सेटिंग को यूज़ कर सकते हैं अपने L G W thirty Android mobile phone में, ठीक है। तो।